नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज फिर एक बार मैं आप लोगों के सामने सत्यानाशी फायदे लेकर आया हूं। दोस्तों, ये जो पौधे आप देख रहे हैं कांटेदार, इसे सत्यासी, सत्यानाशी नाम से जाना जाता है। दोस्तों, इस पौधे के पूरे अंग अंग में कांटे होते हैं। दोस्तों, कांटों से लदा हुआ यह पौधा आयुर्वेद की दुनिया में इसे महत्वपूर्ण माना जाता है। दोस्तों, यह कांटों से भरा हुआ सत्यानाशी कफ पित्त दोष को नाश करने वाला, त्वचा रोग में दांत खाज, खुजली, एक्जिमा, अकवत, अपरस और कुष्ठ रोग को भी खत्म करने वाला माना जाता है। दोस्तों, यह सत्यानाशी का पौधा जो है, इसके फूल पीले पीले होते हैं और बीच में गुलाबी रंग का एक निशान दिख रहा है, पहचान लीजिए। और इसके इस तरह से बीज होते हैं, बीज के अंदर काले काले सरसों के जैसे दाने होते हैं। दोस्तों, यह फल जब पककर फूटता है तो इसके अंदर सरसों के दाने, सरसों के जैसे दाने निकलते हैं। उस दानों से तेल भी बनता है और इसका तेल हर तरह के त्वचा रोग में यूज किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है। देख लीजिए, पहचान लीजिए। दोस्तों, इसके फायदे इतने ही नहीं हैं, इसके जड़ के चूरन धातु क्षीणता, धातु रोग में इस्तेमाल किया जाता है, जिससे अत्यधिक फायदे होते हैं। दोस्तों, यह देखने में बड़ा डेंजर दिखता है, लेकिन यह आयुर्वेद के अनुसार बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक दवा माना जाता है। दोस्तों, सत्यानाशी पौधे को अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग नामों से भी जाना जाता है। आपके भाषा में इसे किस नाम से जानते हैं, हमें जरूर बताइएगा। इसके फूल पीले पीले होते हैं, इसलिए इसे स्वर छीड़ के नाम से जाना जाता है। और आग लगाकर इसे जलाने पर यह आवाज करता है भड़भड़, इसलिए इसे भड़भड़ा भी कहते हैं। दोस्तों, इसके कोमल कोमल जड़ को जमीन से खोदकर निकाल लीजिए। निकालने के बाद उसे धूप में सुखाकर पाउडर बनाकर रख लीजिए। उस पाउडर के एक ग्राम सुबह शाम दूध के साथ सेवन करने से शक्ति बढ़ता है, बलवर्धक माना जाता है यह चूरन। लेकिन दोस्तों, इसके तनावों को तोड़ने के बाद उसमें से पीला पीला दूध निकलता है। यह इसका सबसे बड़ा पहचान है। देख लीजिए, पहचान लीजिए। दोस्तों, अगर किसी को जहरीला कीड़ा काट लिया है, ततैया या बिच्छू या बर्रे या जहरीला चूटा, तो आप इसके पीले पीले दूध को निकाल कर उस जहरीले स्थान पर लेप मारिए, बिल्कुल जहर का असर खत्म हो जाए कुछ मिनटों के अंदर। दोस्तों, इसके फायदे इतने ही नहीं है, दर्द के लिए, सूजन के लिए या रामबाण औषधि माना जाता है। अगर किसी को सूजन है तो इसके पत्तों को पीस कर पेस्ट बना लीजिए। उस पेस्ट को गर्म करके हल्दी मिलाकर उस जगह पे लगा दीजिए जिस जगह पे सूजन है, तो दर्द और सूजन बिल्कुल शांत हो जाएगा। दोस्तों, इस पौधे का वनस्पति नाम है अर्जीमोन मेक्सिकोना, तो इंग्लिश में इसे प्रिकली पोपली कहते हैं। तो संस्कृत में इसे कड़ू पर्णी के नाम से जाना जाता है।
और उर्दू में इसे ब्रह्म डंडी भी कहते हैं। दोस्तों, इसके डंडल को तोड़ने के बाद इसके अंदर जो पीला पीला या दूध निकलता है, इस एक बूंद दूध में, इसके एक बूंद दूध ले लीजिए और उसमें दो दो बूंद घी मिलाकर आंखों में काजल की तरह लगाने से आंखों के रोग दूर होता है, जैसे रतौंधी या फिर मोतियाबिंद। या दो रोगों में आंखों के लिए काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। देख लीजिए यह इसके दूध है। इसके उपयोग और भी अनेक है। अगर इसके दूध को निकाल कर आप करीबन 50 से 60 ग्राम गुलाब जल में डालकर सुबह शाम आंखों में दो दो बूंद डालते हैं तो आंखों के जो लाली रहते हैं वो कटने लगते हैं और आंखों में जो जलन है वो दूर होने लगते हैं। फेफड़े में जमे हुए कफ को भी लगते हैं। फेफड़े में जमे हुए कफ को भी निकाल कर बाहर फेंकता है और सूखी खांसी के लिए भी काफ़ी फायदेमंद है। करीबन एक ग्राम इसके जड़ के चूरन को 200 ग्राम दूध के साथ पीने से सीने में जमा हुआ कफ बाहर निकल जाता है और सांस लेने की जो भी तकलीफें हैं वो भी ठीक हो जाता है। दोस्तों देख लीजिए, पहचान लीजिए, इस तरह से अनेकों बीमारी में उपयोग करने वाला एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है जो बरसात के मौसम में अपने आग अपने आप उत्पन्न होता है, पैदा हो जाता है, उगाता है। यह नदी नाला या कंकड़ी कंकड़ीले मिट्टी में अधिक पाया जाता है। तो दोस्तों आज की महत्वपूर्ण जानकारी हम यही समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.